जब भगवान को कोई कृपा प्रगट करनी होती है तो वे उस कृपा के आसरय कमन स्वयम अपनी ओर खींच लेते हैं जो लोग यह कहते हैं कि केवल भगवान का इस मरण करने से इस थूल प्रकृति में कैसे परिवर्तन हो जाएगा वे यह नहीं जानते कि परिवर्तन की क्रिया तो बहुत पहले से ही प्रारम हो जुकी रहती है प्रार्थना दो केवल भक्त के हिर्दय में भगवत इक्षा की प्रत्या वृत्ती मात्र होती है जब कभी विपत्ती काल में भगवान की अरुकमपा प्राप्त करने की अभिलासा उत्पन होती है तब जान लेना चाहिए कि भगवान की और से विपत्ती निवारन की योजना बर रही है जियों जियों उनकी योजना प्रोड होती है तियों तो हमारी सरद्धा और विश्वास तिवृतर होता चलता है अता विपत्ती निवारन हमारी प्रार्थना का फल नहीं होता बलकि हमारी प्रार्थना ही शफलता का चिन्न होती है कश्टों को काटने के लिए प्रार्थन ही एक ऐसा ब्रमास्त्र है जिसका वार कभी खाली नहीं जाता हिर्दय से उठी सच्ची विश्वास युक्त प्रार्थना में सब कुछ प्राप्त करा देने की फिलक्षन सकती है हमें अपनी आत्मा पर विश्वास रखकर विनम्बर भाव से गदगद हो प्रति दिन इश्वर प्रार्थना करनी चाहिए ओम सांती